Hello guys, good morning to all of you and welcome to all in Highness Academy. दोस्तों आज के इस नए वीडियो में एक नए टॉपिक लेकर आए हैं एंड आज का टॉपिक है प्रीपोजिशन। सो दोस्तों इससे अच्छा खासा क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं BCECE exams में। सो जो भी स्टूडेंट जो कि BCECE का प्रिपरेशन कर रहे हैं, आप लोग इस वीडियो को एंड तक देखें, तभी आपको अच्छा से समझ में आएगा प्रीपोजिशन का कंसेप्ट एंड रूल्स क्या इसमें है। नेक्स्ट है कि जो भी स्टूडेंट इस चैनल पे नए हैं और जिन्होंने भी इस चैनल को अभी तक SCRIBE नहीं किए हैं, कृपया इस चैनल को SCRIBE कर लें एंड बेल आइकन को प्रेस कर दें। सो दोस्तों बिना किसी विलंब के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो दोस्तों मैं एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बोलूँ तो दोस्तों इससे चार से पाँच क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं एग्जाम्स में। एंड प्रीवियस ईयर की बात करें 2020 की, तो इसमें चार क्वेश्चंस पूछे गए थे एंड इससे अच्छा क्वेश्चन, अच्छा खासा क्वेश्चंस जो है देखने को मिलते हैं एग्जाम्स में। सो आप लोग चार से पाँच क्वेश्चंस को करेक्ट कर सकते हैं, बशर्ते कि आप लोग जो भी इस चैनल के थ्रू को, अ, कंसेप्ट दिया जा रहा है प्रीपोजिशन से, आप लोग उसे देखें एंड लास्ट में एट द एंड हम लोग इसका क्वेश्चंस को भी प्रैक्टिस करेंगे ताकि आपको और अच्छा से समझ में आ जाए, ठीक है। सो वीडियो को स्टार्ट करते हैं एंड प्रीपोजिशंस क्या होते हैं उनके बारे में देखते हैं। सो प्रीपोजिशन बेसिकली यह एक पार्ट्स ऑफ स्पीच है एंड आप लोग जानते होंगे, और टोटल आठ पार्ट्स ऑफ स्पीच है इंग्लिश में, जैसे कि noun, pronoun, adjective, adverb, prepositions उसमें एक आता है, इंट्रोडक्शन होता है, ठीक है। तो प्रीपोजिशन होता क्या है उसके बारे में हम लोग देखते हैं। A preposition is a word that shows the relationship between a noun और a pronoun and some other words in the sentence. So इसका मतलब है कि सेंटेंस, कोई भी एक सेंटेंस है जिसमें नाउन होगा या प्रोनाउन होगा, उसका रिलेशन बताता है उसमें यूज किए गए दूसरे वर्ड्स जो किए गए हैं यूज, उसके बीच का रिलेशंस बताता है, ठीक है। नाउन और प्रोनाउन और अदर वर्ड्स जो भी है उसके बीच का रिलेशन प्रीपोजिशन बताता है, ठीक है। सो अदर वर्ड्स में या तो नाउन हो सकता है, वर्ब हो सकता है या एडजेक्टिव हो सकता है, ठीक है। सो प्रीपोजिशन बेसिकली आपको जो है ना एग्जाम्पल के थ्रू और अच्छा से समझ में आएगा। सो हम लोग बेसिकली इसमें एग्जाम्पल्स को लेकर आपको अच्छा से समझाएंगे, ठीक है। सो देखिए इसमें जैसे कि एक सेंटेंस हम लोगों ने लिया एग्जाम्पल के तौर पे, सेंटेंस क्या है, the book is on the table. So यहाँ पे ऑन जो है वह एक प्रीपोजिशन है और बुक है नाउन और एक टेबल भी एक नाउन है, ठीक है। So the book is on the table, book का रिलेशन टेबल से बता रहा है कि बुक जो है टेबल पे रखा गया है।
ठीक। तो अगर मान लीजिए ऑन हटा देते हैं, यहाँ पे प्रीपोजिशन नहीं लगाते हैं, तो सेंटेंस पढ़ के देखिए, the book is the table, कोई रिलेशन बन नहीं पा रहा है इस सेंटेंस में। बुक और टेबल तो यूज है लेकिन कोई रिलेशन नहीं बन पा रहा है क्योंकि प्रीपोजिशन यहाँ यूज नहीं हुआ। इसीलिए हम लोग प्रीपोजिशन का यूज करते हैं ताकि जो भी नाउन प्रोनाउन यूज हुआ उस सेंटेंस में उसका रिलेशन किसी और वर्ड से हम लोग जोड़ सके। नेक्स्ट एग्जाम्पल की बात करें तो he is in the room. So वह कहाँ है, तो वह रूम में है। यह इन के वजह से हम लोग रिलेशन बता पा रहे हैं, यह जो प्रोनाउन है इस नाउन के बीच। नेक्स्ट टॉपिक की बात करें तो दोस्तों नेक्स्ट टॉपिक है कि टाइप्स ऑफ प्रीपोजिशन क्या होते हैं, ठीक है। एंड बेसिकली इसमें हम लोग देखेंगे कि प्रीपोजिशन यूज कैसे किया जाता है और कहाँ कहाँ यूज कैसे किया जाता है, ठीक है। बेसिकली यह तीन चीज़ों पे डिपेंड करता है। फर्स्ट है वेन, मान लीजिए कोई भी घटना हो रहा है, कब हो रहा है। दूसरा कहाँ हो रहा है और किस दिशा में हो रहा है, किस डायरेक्शन में हो रहा है। तो जितना भी प्रीपोजिशंस होते हैं इसी तीनों पे यूज किया जाता है, ठीक है। वेन का मतलब है preposition of time, preposition of place and preposition of direction या इन डायरेक्शन, ठीक है। इसका मतलब यही है। एंड दोस्तों जो भी प्रीपोजिशन इसके बाद हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, आज ज़्यादा हम लोग ने नहीं, दो प्रीपोजिशन ही लिए हैं एंड रूल्स के साथ, एग्जाम्पल्स के साथ हम लोग आज आपको समझाएंगे, ठीक है। सो नेक्स्ट चलते हैं अगले टॉपिक की ओर। सो जैसे प्रीपोजिशन वेरियस मीनिंग क्या होता है एंड करेक्ट यूज कैसे किया जाता है, ठीक है, इसका रूल्स के साथ हम लोग डिस्कस करेंगे। सो फर्स्ट प्रीपोजिशन है एट, ठीक है। एट का क्या रूल्स होते हैं, सेंटेंस में यूज कैसे किया जाता है, हम लोग देख रहे हैं। सो फर्स्ट रूल है निश्चित समय, पॉइंट ऑफ टाइम इसे बोलते हैं। इसका मतलब है कि कोई भी सेंटेंस में स्पेसिफाई टाइम किया हो, ठीक, उसमें हम लोग एट का प्रयोग करते हैं। ये नहीं कि कभी मेरे घर पे कोई लोग कभी आ गए, ऐसे नहीं, एकदम बोलेंगे पॉइंट ऑफ टाइम या स्पेसिफाई टाइम को करेंगे कि हाँ, जैसे कि देखिए एग्जांपल के थ्रू देखिए समझिए आप लोग। We left at two o'clock, so हम लोग निकल गए दो बजे। यहाँ पे जो दो है वह स्पेसिफाई कर रहा है पॉइंट ऑफ टाइम को, इसलिए हम लोग एट का प्रयोग कर रहे हैं। नेक्स्ट है ही केम एट मिडनाइट, वह जो है मध्य रात्रि में आया, ठीक है, वह जो है मध्य रात्रि में आया। यहाँ पे टाइम स्पेसिफाई कर रहा है, जैसे नून होगा, जैसे दोपहर, दोपहर बोलते हैं, एट प्रयोग किया जाएगा, ठीक है। मिडनाइट में भी एट प्रयोग किया जाएगा। नेक्स्ट रूल की बात करें तो निश्चित जगह, मीन्स इसका मतलब है कि कोई जगह है उसको स्पेसिफाई प्रॉपर तरह से किया जा रहा है उस सेंटेंस में, इसलिए हम लोग एट का प्रयोग करेंगे। जैसे कि देखिए my house is situated at the corner of the street. देखिए एक तो ऐसे हो सकता है my house is situated in the street. इसका मतलब है कि अब स्ट्रीट है और अगर मान लीजिए यहाँ पे स्पेसिफाई नहीं किया गया हो कि इस इस स्ट्रीट में तो बहुत सारे घर हो सकते हैं, पर आपका आपका घर कहाँ है यहाँ पे स्पेसिफाई अगर नहीं किया हो तो एट का प्रयोग नहीं करेंगे। बट यहाँ पे बोल रहा है my house is situated at the corner, corner यहाँ पे स्पेसिफाई कर रहा है उस जगह को, निश्चित जगह को स्पेसिफाई कर रहा है, इसीलिए हम लोग एट का प्रयोग करेंगे, ठीक है। कि जो घर है वह एक अति क्या बोलेंगे इसको, स्ट्रीट गली में एक कॉर्नर पे है। Next I met him at the hospital, मैं जो है उससे मिला हॉस्पिटल में, ठीक है, स्पेसिफाई कर रहा है, निश्चित जगह को बता रहा है hospital. Next he shot shoot at the bird, वह एक बर्ड को शूट किया, किसको किया, बर्ड को, यहाँ पे भी स्पेसिफाई कर रहा है किसको किया। नेक्स्ट रूल है छोटे स्थान के लिए, एंड यह तो फेमस है, बहुत फेमस है एट का प्रयोग। छोटे स्थान के लिए हम लोग एट का प्रयोग करते हैं। जैसे कि देखिए I live at Kankarbagh in Patna, इसमें देखिए कंकड़बाग जो है पटना के अंदर आता है, पटना जो शहर है उसके अंदर कंकड़बाग आता है, एंड कंकड़बाग इसके पटना के अलावा तो छोटा है, इसलिए I live at Kankarbagh in Patna. And in का भी हम लोग यूज करेंगे, कैसे कैसे कहाँ यूज किया जाता है उसके बारे में हम लोग फर्दर डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट एग्जाम्पल की बात करें तो he lives at Rajgir. So Rajgir जो जगह है, छोटा जगह है, उसमें हम लोग क्या एट लगा रहे हैं, एंड यह प्रोनाउन है एंड यह एक प्लेस दर्शा रहा है, इसको हम रिलेट कर रहे हैं एट के वजह से। नेक्स्ट रूल की बात करें तो कीमत, दर, चाल मीन्स प्राइस, रेट और स्पीड कहीं हो सेंटेंस में तो हम लोग एट का प्रयोग करेंगे। जैसे कि देखिए sugar sells at twenty rupees a kilo. So यहाँ पे शुगर जो है स्पेसिफाई कर रहा है उसका रेट, प्राइस, उसका जो प्राइस है उसको स्पेसिफाई कर रहा है, इसीलिए हम लोग एट का प्रयोग कर रहे हैं। नेक्स्ट है he bought the book at a high price. यहाँ भी प्राइस को डिनोट कर रहा है कि वह हाई प्राइस में एक बुक को खरीदा, इसीलिए हम लोग एट का प्रयोग कर रहे हैं। Next I borrowed money from him at five percent rate. Means मान लीजिए अगर यहाँ पे फाइव परसेंट नहीं नहीं दिया होता, सीधे बोलता है कि हाँ वहाँ उससे मनी लिया जा रहा है और उससे पैसा लिया इंटरेस्ट पे, तो हम लोग एट का प्रयोग नहीं करते क्योंकि यहाँ पे वहाँ पे स्पेसिफाई नहीं कर रहे हैं, बट यहाँ पे फाइव परसेंट इंटरेस्ट पे यह पैसा लिया, यह स्पेसिफाई कर रहा है, इसीलिए हम लोग एट का प्रयोग कर रहे हैं। Next the car was running at full speed. यहाँ पे फुल जो है फुल स्पीड में कार जा रहा है, इसलिए हम लोग एट का प्रयोग कर रहे हैं प्रीपोजिशन के रूप में यहाँ पे। नेक्स्ट रूल है की उम्र में, to state the age at which somebody does something. So कोई भी आदमी कुछ करते हैं किसी एज पे, उसको स्पेसिफाई करने के लिए हम लोग एट का प्रयोग करते हैं। जैसे कि देखिए he got married at twenty five. So जैसे ही उसका एज ट्वेंटी फाइव हुआ उसने शादी कर लिया, ठीक है, यहाँ पे स्पेसिफाई किया एज को।
नेक्स्ट एग्जाम्पल की बात करें तो he left school at the age of fifteen. So वह स्कूल छोड़ दिया पंद्रह साल के उम्र में। यहाँ पे भी स्पेसिफाई किया जा रहा है उम्र को, इसीलिए हम लोग एट का प्रयोग करते हैं। ठीक, नेक्स्ट प्रीपोजिशन की बात करें तो इन है एंड यह कैसे यूज किया जाता है सेंटेंस में, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। सो बड़े जगह होता है, यूज फॉर बिग प्लेसेस, जो भी बिग प्लेसेस है उसके लिए हम लोग इन का प्रयोग करेंगे। जैसे कि देखिए we live in India and in का प्रयोग जो है फेमस है, बड़े जगह के लिए यूज किया जाता है। We live in India, so हम लोग इंडिया में रहते हैं, इंडिया एक बड़ा स्थान हुआ, बिग प्लेस हुआ, सो इन हम लोग यूज किए। Next she lives in London, so वह जो है लंदन में रहती है। ठीक, जैसा कि देखिए यहाँ पे एक प्रीवियस, प्रीवियस एक एग्जांपल था, देखिए यहाँ I live at Kankarbagh in Patna. यहाँ पे क्या है, कंकरबाग छोटा था इसलिए एट यूज किया और पटना इसके तुलना में बड़ा है, इन यूज किया। ठीक, तो बड़े प्लेस के लिए हम लोग यूज, यूज इन कर, मतलब इन यूज करते हैं। नेक्स्ट रूल है दिशा, डायरेक्शन के लिए हम लोग इन का प्रयोग करते हैं। जैसे देखिए the sun rises in the east, east यहाँ दिशा एक प्रदर्शित कर रहा है एंड जो सन है वह उगता है ईस्ट के तरफ से और ईस्ट से उगता है, इसलिए हम लोग इनका प्रयोग कर रहे हैं। नेक्स्ट है the sun sets in the sweat in the west, the sun sets in the west, so sun जो है वह वेस्ट में डूबता है तो उसको इन बोलेंगे। ठीक, इनका प्रयोग करेंगे यहाँ पे, दिशा है इसलिए। नेक्स्ट पेशा या कार्य, इसको बोलेंगे ऑक्यूपेशन और एक्टिविटी जो है वहाँ पे हम लोग इनका प्रयोग करेंगे। जैसे कि देखिए he is in the navy, so वह जो है वह नौसेना में है और नौसेना में अधिकारी के रूप में है। ठीक, तो यहाँ पे उसका क्या है, एक ऑक्यूपेशन है कि वह नेवी में है। Next my father is in politics, वह माई माई फादर, मेरा फादर जो है और मेरे फादर जो है वह राजनीति में है और पॉलिटिक्स में है। ठीक है, तो यहाँ पे इन प्रयोग करेंगे, एक्टिविटी टाइप का हुआ है। नेक्स्ट रूल की बात करें तो अवस्था के सेंस में, इसका मतलब है the state and the condition, means कि जैसे देखिए ट्रबल, गुड हेल्थ या एक कंडीशन किसी आदमी का बता रहा है, सो इसके अथी में और इसके जब भी ऐसा लिखा हो तो हम लोग इनका प्रयोग करेंगे। जैसा कि देखिए he is in trouble, so वह जो है वह किसी मुश्किल में है, ट्रबल में है, इसलिए हम लोग इनका प्रयोग कर रहे हैं। नेक्स्ट है she is in good health, वह लड़की जो है वह गुड हेल्थ में, अच्छे स्वास्थ्य में है। सो यहाँ पे एक क्या बता रहा है, स्टेट और कंडीशन बता रहा है किसी व्यक्ति का, सो वहाँ पे हम लोग इनका प्रयोग करेंगे। नेक्स्ट रूल की बात करें तो wider extent of time means time, period of time, यहाँ पे पीरियड ऑफ टाइम हम लोगों ने एट का प्रयोग पॉइंट ऑफ टाइम में किया था, यहाँ पे पीरियड ऑफ टाइम में कुछ समय के काल में हम लोग इन का प्रयोग करेंगे। जैसे कि देखिए, it is cold in winter. Winter तो एक दिन का होगा नहीं, विंटर तीन चार महीने का होता है। सो वहाँ पे हम लोग इन का प्रयोग करेंगे, it is cold in winter. Next है he came here in January. जनवरी भी एक लंबा समय होता है, लंबा समय होता है, उसमें हम लोग इन का प्रयोग करेंगे। नेक्स्ट है he came here in 1995। सो वह जो है 1995 में आया, एक समय बता रहा है, लंबा समय बता रहा है, ठीक है, तो वहाँ पे हम लोग इन का प्रयोग करेंगे। नेक्स्ट है, नेक्स्ट सिक्स रूल की बात करें तो के भीतर, इसका मतलब है विद इन, कंसिस्ट ऑफ, इन। देखिए एग्जाम्पल के थ्रू समझिए आप, there are seven days in a week. So एक सप्ताह में कितने दिन होते हैं, सात दिन होते हैं, तो हम लोग इस कंडीशंस में इनका प्रयोग करेंगे। नेक्स्ट है life consist in pain and pleasure. So pain means दुखी, प्लेजर मीन्स खुशी, माहौल जो होता है उसको बोलेंगे। सो लाइफ जो है पेन या दिक्कतों या खुशियों में गुजरता है, उसको इनका प्रयोग करेंगे इसमें। नेक्स्ट है she is in the room. वह जो लड़की है वह रूम में है, ठीक है, रूम के अंदर क्या है, कौन है, लड़की है, सो इनका प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन और नेक्स्ट रूल की बात करें तो पोशाक में वेयरिंग मीन्स जो भी यूनिफॉर्म है, ड्रेसअप है, उसके कॉन्टेक्स्ट में इनका प्रयोग कैसे किया जाता है। तो एग्जाम्पल के थ्रू देखिए, she was dressed in a silk sari. So वह जो लड़की है वह सिल्क साड़ी में ड्रेसअप है, सो इनका प्रयोग किया जाएगा। नेक्स्ट है the peon was in uniform. जो प्यून है वह यूनिफॉर्म में है, एक स्टेट ऑफ वेयरिंग बता रहा है, ठीक है, कपड़े पहनने का एक तरीका और कपड़े पहना है। So the peon was in uniform. So ऐसे स्थान पे हम लोग इनका प्रयोग करते हैं, ठीक है। सो ऑलमोस्ट हम लोगों ने आज दो, क्योंकि आज इंट्रोडक्शन लेक्चर था इसका, इसलिए हम लोग ज़्यादा नहीं लंबा वीडियो किए, इसमें दो प्रीपोजिशन को ही डिस्कस किए हैं, ठीक है, विथ रूल्स एंड एग्जांपल्स जो भी आपने देखा। सो दोस्तों इसका जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा। सो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, एंड ऐसे ऐसे वीडियो पाने के लिए आप इस चैनल के साथ जुड़े रहें एंड इस चैनल को SCBRIBE कर लें। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट, इस वीडियो को आप लोग लाइक करें एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, जो भी स्टूडेंट जो कि BCECE-LE का प्रिपरेशन करना चाह रहे हैं। एंड आने वाले कुछ लेक्चर्स में हम लोग प्रीपोजिशन का जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं और प्रीपोजिशंस होते हैं उसके rules and with the examples हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। सो आप इस चैनल के साथ जुड़े रहें एंड uh, बस इतना ही कहना था इसमें। So that's all from my side, thank you and have a nice day.